हेलो फ्रेंग्स वेलकम तो मैं चैनल आशियन आफग्राफ्ट दोस्तू आज की वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ओयल डिस्पेंसर के कलेक्शन्स ने कराई हूं और आपके वीडियो सुरू से अन्त तक देखें अगर आप एक ओयल डिस्पेंसर खरिदने वाले हैं तो ये वीडियो बिल्कुल मिस ना करें जरूरी से देखें हो सकता है कि आपके पसंद का कोई ओयल इसी मैं हो कि इसमों प्राइस के ऑईडिस्पेंसर मैंने इस वीडियो में इंट्लूड गिया है तो चलिए देखते हैं ओयल डिस्पेंसर्स Wyh यह ओयल डिस्पेंसर है जो कि ग्लास और स्टील से बना हुआ है और उपर जो प्रेस करके ओयल निकाला जा सकता है और यह जो डिस्पेंसर है इसमें आप विनेगर और ओयल रख सकते हैं और एक तरफ पिपर और नमक भी रख सकते हैं यह जो ऑल डिस्पेंसर का एक सेट है इ पॉर्सेलिन का बना हुआ है बहुत अच्छा ऑल डिस्पेंसर है देखने में बहुत है सुन्दर लग रहा है और प्राइस भी जाता नहीं है निक्स जो ऑल डिस्पेंसर है ये भी ग्लास और स्टील से मिलकर बना हुआ है और ये दो बोतल आपको सेवन सिक्स्टी रुपेज में मिलने वाला है और यह जो है यह single oil dispenser है जो कि steel और plastic से बना हुआ है और इसके price 300 है निक्स दोस्तों मैं इन oil dispenser के जो link है वो मैं description box में दे दूंगी आप चाहें तो वहाँ से check कर सकते हैं यह भी बहुत खुपसुरत oil dispenser है glass और steel का बना हुआ है यह भी दो bottle एक साथ 699 में available है यह जो oil dispenser है यह पूरा glass का है इसके साथ इसी price में आपको दो bottles मिलने वाले हैं यह जो oil dispenser है यह बहुत कम price में मिलता है 260 रूपीज में और यह steel और plastic से बना हुआ है नेक्स जो oil dispenser है यह टू टू नाइन रूपीज में है साइज में थोड़ा बड़ा है इसके बाद जो next oil dispenser है आप देख सकती है यह glass का है और उपर में aqua green कलर का इसका knob है और बहुत ही अच्छी price में यह मिल रहा है और यहां पर आपको दो सेट मिलेगा bottle का जिसमें आप oil रख सकती है mustard oil या olive oil जो भी आप चाहें और यह जो oil dispenser है यह थोड़ा बड़े साइज में है इसमें इसके लिए के साथ एक nozzle है जिससे आप oil पोर कर सकते हैं और साथ में candle भी है यह oil dispenser बहुत ही कुपज़त लग रहा है यह porcelain से बना हुआ है इसमें एक strand के साथ आपको दो bottles मिलने वाले हैं और इसका cap है उपर आप बंद कर सकते हैं इसे यह दो ग्लास के oil dispenser से पोर फोर नाइन के में आपको यह दो पोटल मिल जाएंगे और यह बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों इसमें एक नाइल शिलिकॉन ब्रस है और ग्लास का बेस है जिसके जिससे आप पराटा वगरे बनाने में यूज कर सकते हैं यह नेक्स्ट और यह दो रिर्फेंसर है इससवां का पूर्ल भी समय कावव का ब्रस है आपका यह अलिकान आपका इस प्राइस उय व Stage और उपर के पास जो हित्सा है वा प्लास्टिक है नेक्स्ट और रिस्पीन सर जे हले यह एक क्ली सभ़ण है और यह भी स्टील और glass से बना हुआ है इसका लैंग और ब्रेत आपको दिख रहा हुगा और यह जो deep का है अभरभी plastic का है यह काफी बड़े size का है यह जो e equal dispenser वह आपको ही प्लास्टिक से और इसके दो हैं जो कि काफी प्लास का बना हुआ है पुष करने से अल भी बहुत अच्छा है और ये पर्सलीन बना हुआ है इस में बहुत अच्छे फूल कारी डिजाइन्स बने हुए हैं बहुत ही कुप्सरत लग रहा देखने में और प्राइस थोड़ा ज्यादा लग रहा है निक्स्ट ऑल डिस्पेंसर है यह 284 का है और यह फूल प्लास्टिक से ही प्लास्टिक बॉडी है इसकी उपर नॉजल लगा हुआ है उसके उपर यह जो बॉडी है वह ग्लास बॉडी है उपर जो कवर है लीड है वह प्लास्टिक का है यह ऑल डिस्पेंसर बहुत ही कुप्सरत लग रहा है डग के शेप का इसका उपर का नॉजल है और यह प्यार बॉटल एक ट्रे के साथ आपको मिल जाएगा और यह सिलिकॉन ब्रस इ से आप ऐल एपलाई कर सकती है पराठे या जो भी आप सीख रही है उस पर और यह ऑल डिस्पेंसर कुछ अलग तरह का है यह ग्लास और स्टील से बना हुआ है आप देख सकते हैं कि उपर जो एक पुश बटन है उसको पुश करने से और यह स्टील का और प्लास्टिक का ब यह सिंगल बॉटल ओयल डिस्पेंसर है ग्लास से बना हुआ है नेक्स जो ओयल डिस्पेंसर है देखिए कुछ इस तरह का है इसकी प्राइस आगे वाले डिस्पेंसर से थोड़ा कम है यह 299 इसकी प्राइस है और नेक्स जो ओयल डिस्पेंसर है यह प्लास्टिक का बना हुआ इसके बहुत ही ज्यादा डिस्कांट में मिल रहा है स्रिफ 85 रूपीज में आपको मिल जाएगा और यह थोड़ा बड़ा साइस का यह ओल डिस्पेंसर है यह भी एक्रलिक का बना हुआ है और इस 255 रूपीज इसकी प्राइस है बहुत ही कम प्राइस है इसकी और यह वंडर सेफ का ओल डिस्पेंसर है ग्लास का और उपर जो है आपका लीड है और इसको खोनने से आप उसमें नौजल है जिससे आप और पोर कर सकते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमांड बाक्स में बताएं और इसे लाइक और शियर करना ना भूले टाटा